हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं पुनरुत्थान का आखिरी भाग। मेरे पास यतियों के गुरु शक्तालु, यक्ष योद्धा सामरी और योग योद्धा किरकी के मानसिक संकेत आ रहे हैं। वातावरण में पाप बढ़ रहा है, अजीब तरह के वैशाचिक प्राणी उत्पन्न हो रहे हैं। पाताल नाग सम्राट तक्षक के मानसिक संकेत मेरे पास भी आ रहे हैं। वेदाचार्य भी चिंतित थे क्योंकि उनका सूचक तिलिस्म महाअनर्थ की सूचना दे रहा है, यानी धरती और स्वर्ग के बीच पाप की चादर गहरी होती जा रही है। पर इससे यह साबित नहीं होता कि इसके लिए ब्रह्मगण दोषी है। हो सकता है ब्रह्मगण को सक्रिय देख कोई राक्षसी शक्ति अपना जाल फैला रही हो। हो सकता है, परंतु मौजूदा स्थिति में हमें ब्रह्मगणों को रोकना ही होगा। श्रीमान ध्रुव सही कह रहे हैं देवी शक्ति, क्योंकि जिस संकट से जूझ कर अभी हम आए उसके बाद किसी पर भी अंधविश्वास करना सरासर मूर्खता होगी। देव शाश्वत, साथ में भेड़िया भी। सब कुछ जानने के बाद एक तरफ ब्रह्मगण धरती का वातावरण शुद्ध कर रहे हैं, दूसरी तरफ दुनिया में अलग-अलग स्थानों पर अजीबोगरीब प्राणी उत्पन्न हो रहे हैं। बात कुछ समझ में नहीं आ रही है। वेस्ट प्रोडक्ट क्या मतलब? एक महत्वपूर्ण बात को हम अनदेखा कर रहे थे। बेशक ब्रह्मगण धरती को साफ कर रहे हैं, पर किसी ने सोचा कि वह अशुद्धि कहाँ जा रही है? सच्चाई ये है कि वे उन अशुद्धियों को ऐसे स्थानों पर विसर्जित कर रहे हैं जहाँ आबादी नहीं के बराबर है। मुझे विश्वास नहीं होता, ब्रह्मगण भला ऐसा क्यों करेंगे? पीप पीप, प्रोबोट का मैसेज। स्थिति गंभीर है परमाणु। दुनिया के अलग अलग स्थानों पर अजीबोगरीब दैत्य प्राणी आतंक मचा रहे हैं। ये प्राणी ज़्यादातर प्राकृतिक स्थलों से निकल रहे हैं। इनको हर हाल में रोकना होगा। हमें फ़ौरन कुछ करना होगा। नागराज, तुम शक्ति और भेड़िया के साथ ब्रह्मगणों को सुपर पावर बांटने से रोको। हम इन दैत्य प्राणियों से निपटने के लिए निकलते हैं। अंटार्कटिका, कमाल है, मैं तो यहाँ ज़बरदस्त एक्शन की सोच रहा था, पर यहाँ इन हिम चट्टानों के अलावा कुछ भी नहीं दिख रहा है। जो छिपे रहे निगहबानों से दुश्मन वही जानलेवा होते हैं। मैं उनकी गंध साफ सूंघ सकता हूँ, वे आसपास ही हैं। अपने अपने हथियार संभाल लो, क्योंकि दुश्मन आसपास नहीं सामने ही है, इन हिम दैत्यों के रूप में। सहारा मरुभूमि। वाह, कभी सोचा नहीं था कि रेगिस्तान में भी फूल खिलेंगे। फूल तो खिले हैं प्यारे, पर फूलों की ये किस्म तो मैंने कभी नहीं देखी। जहाँ तक मैं समझता हूँ ये प्राकृतिक नहीं हो सकते, और ये दिखने में जितने घिनौने और बदबूदार होते जा रहे हैं, इनको फूल कहने के बजाय कहना होगा प्रदूषण पुष्प। और इनसे निकलने वाले तरल फुहार से पनपने वाले इन कीड़ों का निशाना है हम। प्रशांत महासागर। वाह, प्रोबोट की बनाई ये स्टार बोर्ड तो बहुत कूल है। तुम्हें इसे परमानेंटली अपना लेना चाहिए कैप्टन। मैं तकनीक पर ज़्यादा भरोसा नहीं करता लिजा। बाय the way, मैं तुम्हारा कैप्टन कैसे हो गया? मैं शुरू से ही तुम्हारी फ़ैन रही हूँ। अगर मेरे साथ लैब में वो हादसा ना हो गया होता तो शायद मैं अब तक कमांडो फोर्स ज्वाइन भी कर चुकी होती। बुरा हुआ, कमांडो हेडक्वार्टर को एक फ्री का मॉस्किटो एंड बग रिपेलेंट मिल जाता, बिजली और पैसे दोनों की बचत होती। अपनी बकवास बंद करो वेगा, वरना वरना क्या गॉर्जियस। ओ नो, कितने घिनौने हैं ये। सावधान दोस्तों, ये घिनौने ही नहीं बल्कि ख़तरनाक भी हैं, और दुर्भाग्य से इनका निशाना हम हैं।
संयम बनाए रखें। दिव्य सुदान सबको मिलेगा। अपनी बारी की प्रतीक्षा करें। तुम लोग बीच में कहाँ से आ गए? बीच में ना आए तो क्या करें? तुम सब साले पैसे और पहुँच के बल पर आगे आ जाते हो और हम गरीब अपनी बारी का इंतज़ार करते रहते हैं। ठीक है, जिसमें दम होगा वही आगे जाएगा। दैवीय शक्तियाँ हासिल करने से पहले अपने अंदर दैवीय गुण तो विकसित कर लो, क्योंकि अभी तुम लोगों का व्यवहार किसी राक्षस की तरह है। मुझे विश्वास था तुम हमारे अभियान का समर्थन करने अवश्य आओगे। हम तुम्हें रोकने आए देवयुत। मानव अभी दैवीय शक्तियों को धारण करने के लिए तैयार नहीं है। तुम लोग स्वयं भी दैवीय शक्तियों से युक्त हो और देवी शक्ति आप भी तो मानव शरीर में वास कर रही हैं। मुझे खेद है देवयुत, तुम्हें ये सब रोकना होगा। सीधी सी बात, तुम समझो देवयुत, यह सब रोक दो वरना मेरी गदा तुम्हें समझाएगी। यह अवश्य कलिकों की माया है। वे हमें रोकने के लिए आपको भ्रमित कर रहे हैं, समझने का प्रयत्न करें। मेरी शिष्टता को मेरी दुर्बलता ना समझे श्रीमान भेड़िया। आप भले ही भेड़िया देवता क्रूराक्ष की शक्तियों से युक्त हैं, परंतु हम ब्रह्मगण हैं। हमारा और आपकी शक्तियों का कोई मेल नहीं है। सिर्फ़ कहो मत देवयुत, सिद्ध करके दिखाओ। मेरी तरह फटाक! भाग जाओ अगर अपनी जान प्यारी हो तो। तुमने ब्रह्मगण पर प्रहार कर खुद को हमारा शत्रु घोषित कर दिया है भेड़िया। अब मुझे केवल शक्ति और नागराज से ये पूछना है कि क्या मैं आपको भी अपना शत्रु समझूं? अगर तुम अपनी गतिविधि नहीं रोकते हो तो मुझे सचमुच खेद है। फिर तो मुझे भी खेद है। मुझे आप लोगों को बलपूर्वक बंदी बनाना होगा। मुझ पर हाथ उठाकर तुमने अपने काल को निमंत्रण दिया है ब्रह्मगणों। मेरी प्रचंड ताप से बने ये अस्त्र तुम्हें तुम्हारी भूल का एहसास दिलाएँगे। तुझमें केवल एक सूर्य का ताप है शक्ति, जबकि मेरे अंदर सौ सूर्य का ताप है। तुम्हारे अस्त्र मेरे संपर्क में आने से पहले ही वाष्पित हो जाएँगे और मेरे रहते तुम्हारा ताप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि मैं तुम्हारे ताप का भक्षण कर लूँगी। उफ, मैंने सही समय पर खुद को काली कवच में सुरक्षित कर लिया, वरना मेरा अस्तित्व समाप्त हो जाता। हा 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 तू वाकई बहुत अच्छा योद्धा है, परंतु अफसोस, मेरे पास उल्काओं की कमी नहीं है। यह दुष्ट आकाश से उल्का पिंडों को खींच कर मुझे मार रहा है और मैं इनको नष्ट करने के अलावा कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। तेरे पास उल्का की कमी नहीं और क्योंकि इस नर्तक के हाथ और पैरों से निकलने वाले कंपन के कारण मैं अपना संतुलन नहीं बना पा रहा हूँ और हमारे पास हौसलों की कमी नहीं। दानव कुमार, मैंने तुम्हें बीच में कूदने से मना किया था ना? क्षमा चाहता हूँ भेड़िया श्रेष्ठ, परंतु मूक दर्शक बनकर बैठना दानवों की फितरत नहीं। मैं इसकी फेंकी उल्काओं का चूरा बनाता हूँ और आप इसका चूरा बनाएँ। आपका ये वार अत्यंत ही निम्न स्तरीय है नागवीर। ये साधारण सब देवयुत का भला क्या बिगाड़ पाएँगे, जबकि देवयुत चाहे तो अपनी ऊर्जा से निर्जीव वस्तुओं में भी प्राण का संचार कर सकता है।
अब कितनी भी शक्ति लगा लो, इनकी जकड़ से नहीं छूट पाओगे। वैसे तो मैं इच्छाधारी शक्ति की मदद से आसानी से इस पकड़ से छूट सकता हूँ, पर तुम्हारा यह भ्रम टूटना बहुत ज़रूरी है कि इसकी जकड़ नागराज को बेबस कर सकती है। अब मेरी तीव्र विषफुंकार का असर देख। आपका यह घातक विष धरती के तुच्छ जीवों के लिए घातक होगा नागवीर। देवयुद्ध को अंदर सृजन शक्ति का भंडार है, जो जीवन पर अपने की गति को भी बढ़ा सकता है और घटा भी सकता है। अंटार्कटिका। इनकी खाल कुछ ज़्यादा ही मोटी है, कमबख्त। इतनी गोलियाँ और गोले पचा गई और डकार भी नहीं मारी। इनका शरीर अत्यधिक कठोर है, बाहर से भी और भीतर से भी। इन पर तो लेज़र भी बेअसर साबित हो रही है। फिर तो इन पर इलेक्ट्रिक शॉक का इस्तेमाल करके देखना होगा। तैयार हो बीडी? लो भाई, झटका देने गए हमारे जवान तो खुद झटका खाकर वापस आ गए और अब अगली बारी हमारी है। कानून को झटका देने की कुब्बत न किसी में पहले थी काक और ना अब है। वेल्डन स्टील, अब मेरी बारी। फटाक! तुम्हारी शारीरिक शक्ति भी लाजवाब है और हौसला भी, पर मुझे नहीं लगता इससे कोई खास फर्क पड़ेगा। कोई ना कोई वार अपना निशाना ढूंढ ही लेगा। सहारा मरुभूमि। उफ, ये कीड़े तो बढ़ते ही जा रहे हैं। मेरे एटॉमिक ब्लास्ट जितना इनको ख़त्म कर रहे हैं उससे ज़्यादा ये पनपते जा रहे हैं। जब तक हम इस बगीचे को ख़त्म नहीं करते तब तक ये पैदा होते रहेंगे। पर यह बगीचा भी तो बिना खाद पानी के फल फूल रहा है। मेरी नेत्र किरणों ने इनको नष्ट करने की चेष्टा की, मगर एक नष्ट करूँ तो चार और पनप जाते हैं। प्रबोट, ये क्या मुसीबत है? ये किसी तरह के संक्रमित बीज लग रहे हैं परमाणु, जो खुद को मल्टीप्लाई करके नए नए फ्लावर्स में तब्दील हो रहे हैं। तुम लोगों द्वारा छोड़ी गई एटॉमिक और कॉस्मिक ऊर्जा इनको नष्ट करने के बजाय इनको और पोषण दे रही है। यानी तुम लोग एक तरह से इनको पनपने के लिए अनुकूल वातावरण पैदा कर रहे हो। तो फिर इनको नष्ट कैसे करें? इनका वातावरण प्रतिकूल कर दो। प्रतिकूल कर दो? पर कैसे? ये सोचना तुम्हारा काम है परमाणु, मैं केवल विश्लेषण कर सकता हूँ। बढ़िया, यानी हम अपनी शक्तियों का इस्तेमाल तक नहीं कर सकते, फिर इनको रोके कैसे? एक रेगिस्तान के मौसम को कैसे प्रतिकूल करते हैं? बारिश करवाएं या हिमपात करवाएं? बारिश, यस, हम बारिश करवा सकते हैं। बारिश? पर बारिश हम कैसे करवाएंगे और उससे होगा क्या? समझाने का समय नहीं है, मैं इनको रोकने की कोशिश करता हूँ, तुम लोग कृत्रिम बारिश का इंतजाम करो। गगन और विनाशदूत गए, पर अब मैं इन कीड़ों का क्या करूँ? आणविक ऊर्जा का इस्तेमाल करने का मतलब है इनको और शक्तिशाली बनाना। हाँ, एक रास्ता है। अब मैं आराम से इन कीड़ों को नष्ट कर सकता हूँ। बस मुझे इन फूलों की तरल फुहार से बचना होगा। प्रशांत महासागर। उफ, ये समुद्री जीव हमें हवा से घसीट कर पानी में ले आए। मेरी कटीली जीव इनके शरीर पर खरोंच तक नहीं डाल पा रही है। पता नहीं वेगा शक्ति पानी के अंदर काम करेगी या नहीं, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। उफ, वेगा के बनाए चक्रवात से मुझे चक्कर आने लगे। ये क्या, मेरे द्वारा पैदा किए गए चक्रवात में अवरोध अवरोध कैसा? शायद तुम्हारे कार्बोरेटर में कचरा फंस गया है। ओह नहीं, ये क्या हो रहा है? समुद्र में प्रदूषित तत्व घुला हुआ है, जो कि समुद्र के पानी के जो कि समुद्र के पानी के गाढ़ेपन को बढ़ा रहा है और शायद ये स्मार्ट भी है, इसलिए जब इन्हें खतरा महसूस हुआ तब इसने गति में अवरोध पैदा करके आने वाले खतरे को दूर उछाल दिया। सही कह रहे हो कैप्टन, यह सब इसी इंटेलिजेंट कचरे का कमाल है, लेकिन लगता है अब ये सीधी टक्कर के मूड में आ गया है, इसलिए खुद ही एक नया रूप ले रहा है। इसका यह नया रूप हमारे लिए घातक सिद्ध हो सकता है, क्योंकि जो रूप ये ले रहा है वह है एक विशाल जेली फिश। ब्रह्मांड रक्षक अपने स्तर पर जो कुछ कर सकते थे कर रहे थे, पर वह नाकाफ़ी साबित हो रहा था, क्योंकि मानवता तेजी से अपना स्वरूप बदल रही थी। देखो दोस्तों, ब्रह्मांड रक्षकों का ब्रह्मगणों पर हमला करना उनकी पोल खुद ही खोलता है। वे ब्रह्मगणों से इसलिए जल रहे हैं क्योंकि ब्रह्मगण हर मामले में ब्रह्मांड रक्षकों से उत्कृष्ट सुपर हीरोज हैं। वे नहीं चाहते कि आम आदमी को सुपर पावर्स मिले ताकि उनका वर्चस्व हम पर बना रहे। क्या अब भी आप उनको अपना रक्षक मानेंगे? नहीं नहीं। ब्रह्मगण हमें दैवीय शक्तियों से युक्त करना चाहते हैं ताकि हम अपनी रक्षा खुद कर सकें। क्या ये स्वर्णिम अवसर हम गंवा देंगे? क्या हम उन्हें मनमानी करने देंगे? नहीं। तो फिर चलो दोस्तों, अब हमारा लक्ष्य होगा ब्रह्म स्थल का नाश। जरा सी शक्ति मिलते ही ये लोग पागल हो गए हैं। इस वक्त यहाँ हमारे अलावा कोई नहीं है। अगर इन्होंने सुरक्षा कवच तोड़ दिया तो इनसे निपटना मुश्किल होगा। चिंता मत करो, अभेद शक्ति के आवरण को भेद पाना नामुमकिन है, और अगर किसी तरह इन्होंने मेरे अभेद कवच को भेद भी लिया तो खुद अभेद इनके लिए तैयार है। अंटार्कटिका, स्टील, इनको शारीरिक शक्ति से ख़त्म करना असंभव है। हमें इनकी कमज़ोरी ढूंढनी होगी। इनकी कमज़ोरी है तीव्र ऊष्मा, क्योंकि ये हिम क्षेत्र में रहने के आदी हैं, परंतु हम में से कोई भी उस स्तर की ऊष्मा पैदा नहीं कर सकता, और अगर किसी तरह ऐसा कर भी दिया जाए तो उसका विपरीत प्रभाव इस क्षेत्र पर भी पड़ेगा। यानी हमें इनकी कोई और कमज़ोरी ढूंढनी होगी। बीडी, क्या तुम इनके अंदर कुछ ऐसा ढूंढ सकते हो जो हमारे काम आ सके? अंदर कुछ हो तो ढूंढूँ ना। क्या मतलब? ये कोई जमा हुआ कचरा है जिसे एक सांचे में ढालकर एक आकृति दी गई है, पर इनकी बाहरी और भीतरी संरचना तो किसी जीवित प्राणी की तरह ही है। मेरे स्कैनर साफ साफ देख सकते हैं। हाँ, पर सिर्फ संरचना, इनके अंदर कोई सेंस ऑर्गन्स नहीं है। ये ना हमें देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना सूंघ सकते हैं और ना ही महसूस कर सकते हैं। फिर ये हमसे लड़ कैसे रहे हैं? इन्हें कोई और शक्ति चला रही है। मैं उन तरंगों को महसूस कर सकता हूँ। फिर तो इनको हराना आसान है। प्रोबोट से संपर्क करते हैं और इनके सोर्स को पहचान कर उसको नष्ट करते हैं। इतना आसान नहीं हो सकता। वह सोर्स यहाँ से बहुत दूर हो या हम उस सोर्स को नष्ट ही ना कर पाएँ। बिना इन क्रिएचर को नष्ट किए बात नहीं बनने वाली। तुम्हारे दिमाग में शायद कोई प्लान है। हाँ, हम इनको तोड़ नहीं सकते क्योंकि इनकी संरचना अत्यधिक कठोर है। हम इनको जला भी नहीं सकते क्योंकि इससे यहाँ के वातावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। पर एक चीज़ हम आराम से कर सकते हैं, इनको दबा देना। दबा देना? पर यह दबा देने से भला क्या होगा? और हम इन्हें दबाएंगे कैसे? तुम्हारे पहले सवाल का जवाब तो मैं बाद में दूंगा, पर तुम्हारे दूसरे सवाल का जवाब है अरे वाह, तुमने तो एक ही झटके में सबको अंदर कर दिया। सभी दैत्य प्राणी अंदर बढ़ दब जाएंगे और इससे पहले कि वे बाहर आने का प्रयास करें।
यहाँ का वातावरण सतह को फिर से जमा कर पहले जितना कठोर कर देगा और ये सारे प्राणी अंदर ही फंसे फंस जाएंगे। ना सिर्फ फंस जाएंगे बल्कि नष्ट भी हो जाएंगे। वास्तव में ये प्राणी अशुद्धि का ठोस रूप थे और अशुद्धि को दो तरीकों से नष्ट किया जाता है, एक तो अत्यधिक ऊष्मा में जलाकर और दूसरा अत्यधिक शीत में जमाकर। और मैंने दूसरा रास्ता अपनाया। सच में ऐसा ही हो रहा है। डोगा को ढूंढकर वापस चलना होगा। सहारा मरुभूमि। उफ, मुझे अकेला जानकर पूरी की पूरी फौज मुझ पर टूट पड़ी है और सूक्ष्म रूप में मैं उड़ने की शक्ति के अलावा और कोई शक्ति यूज़ नहीं कर सकता। और पता नहीं गगन और विनाश दूत के लौटने तक मैं ज़िंदा बचूंगा भी या नहीं। पर मैं एक सुपर हीरो हूँ और साथ में अपनी टीम का लीडर भी। ऐसी सिचुएशन में हार मानना मेरी लॉ बुक के रूल नंबर इकतीस के हिसाब से एक संगीन गुनाह है। पर कोई इंस्पिरेशन भी तो नहीं मिल रही। एक मिनट, इंस्पिरेशन है तो सही, पर इसके लिए मुझे ब्रह्मपिंड की मदद लेनी होगी, क्योंकि उसी की मदद से मैं टेलीपैथी संबंध स्थापित कर सकता हूँ उस शख्स से जिसका नाम है शीना। प, परमाणु? हाँ मैं मैं ही हूँ। पर तुम हो कहाँ? और ये टीवी पर तुम सबके बारे में क्या अंटशंट बातें कर बातें आ रही हैं? मैं इस वक्त तुम्हें तुमसे हज़ारों किलोमीटर दूर हूँ और टेलीपैथिक कांटेक्ट के ज़रिए तुमसे बात कर रहा हूँ। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बातें कहनी है, पता नहीं फिर मौका मिले ना मिले। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और अपनी पूरी ज़िंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। इसलिए आज मैं अपना वह राज जाहिर कर रहा हूँ जो मैंने तुमसे भी छुपा रखा है। क्या सच? तुम मुझे अपनी असलियत बताना चाहते हो? ओह, मुझे यकीन नहीं हो रहा। यकीन कर लो शीना, तो सुनने के लिए तैयार हो जाओ। परमाणु के मास्क के पीछे जिसका चेहरा है वह, जल्दी बताओ। छुपा, उफ, दो सेकंड बाद नहीं आ सकते थे? क्या करें प्यारे, एंड क्लाइमेक्स में एंट्री मारने का पुराना चस्का है। परमाणु जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? सॉरी बेब्स, प्रोग्राम चेंज हो गया, बाय। फाड़ में जाओ तुम। वाह, तुम्हारा आइडिया तो काम कर रहा है। कीड़े उड़ नहीं पा रहे हैं और पके फल की तरह नीचे गिर रहे हैं। बारिश होने तक ये शांत रहेंगे, लेकिन बारिश के बंद होते ही ये बारिश कीड़ों को रोकने के लिए नहीं, बल्कि कीड़ों को पैदा करने वाले इस प्रदूषण पुष्पों को नष्ट करने के लिए। अगर इनको ज़रूरत से ज़्यादा नमी दे दी जाए तो ये उसे पचा नहीं पाएंगे। ये सारे फूल तो वाकई मुरझा गए। अब और कीड़े पनप नहीं रहे। जो कीड़े पहले से थे वे भी नष्ट हो रहे हैं। यानी ये मोर्चा तो हम जीत गए। हाँ, मगर एक मोर्चा है जिसमें अभी अभी मुझे पटकनी मिली और आगे भगवान ही मेरा मालिक है। वापस चलने की तैयारी करो। प्रशांत महासागर। ये कोई सचमुच की जेलीफिश नहीं बल्कि केवल एक इंटेलिजेंट समुद्री कचरा है लिजा। यह हम पर डंक ही नहीं और बहुत कुछ छोड़ सकता है। फिलहाल तो इसके निशाने से मेरा सर्कस एक्सपीरियंस हमें बचा रहा है, पर हो सकता है इसका अगला बार ऐसा हो कि उफ, ये जेलीफिश तो हम पर डंक किरणों का हमला कर रही है कैप्टन, पर इनमें ऐसी शक्तियाँ तो नहीं होती। इसे निशाना ढूंढने की ज़रूरत ही ना पड़े। बड़ा पकड़ लिया, thanks. सीनियर आराम करें, जूनियर अभी आता है और इस जेलीफिश को अंडर वाटर पहुंचा कर।
उफ, था। जूनियर इतनी जल्दी वापस आ गया? इसने मेरे जैसे कूल पर्सन को भी हिट कर दिया। अब इसकी खैर नहीं। रुको वेगा, दुश्मन को हराने के लिए शक्ति ही काफ़ी नहीं होती, बल्कि शक्ति का सही इस्तेमाल करना भी ज़रूरी होता है। क्या मतलब? मतलब ये कि अगला बार अब तुम मेरे प्लान के हिसाब से करोगे। वाह, क्या प्लान है। मुझे इस नमूने के वार से बचते हुए इसके चारों ओर चक्कर लगाना है, पर भला इससे होगा क्या? अरे ये क्या, मेरी गति के कारण तीव्र घर्षण उत्पन्न हो रहा है। इस वेगा सूट के कारण मुझे तो ये घर्षण नुकसान नहीं पहुंचा सकता, पर यह जेली फिश बन जाएगी roasted fish. Cool, jelly fish नष्ट हो गई। मिशन ओवर। कैप्टन, आपका पहला, आपका प्लान कामयाब रहा। हमारा प्लान कामयाब रहा। वापस चलने की तैयारी करो। तीसरा मोर्चा भी फतेह कर लिया गया था, पर अभी कई मोर्चों पर जंग जारी थी। मेरा शक्ति मुंड मेरी अनंत शक्तियों का स्रोत है, जिसके सामने ना तो तुम्हारे सौ सूर्यों का ताप मायने रखता और ना ही तुम्हारी ऊष्मा भक्षिता। फिर तो मुझे इस मुंड की ऊष्मा का भक्षण कर लेना चाहिए, ताकि यह मुंड भंगुर होकर टूट जाए और देवलोक से तुम्हारा संपर्क टूट। अगर यह मुंड इतनी आसानी से क्षतिग्रस्त हो सकता तो अब तक ना जाने कितनी बार शक्ति का अस्तित्व समाप्त हो जाता। जब तक इसका संपर्क स्वर्गलोक से बना हुआ है, कोई भी शक्ति ना तो इसे भंगुर कर सकती है और ना ही इसका भक्षण। परंतु ये मुंड किसी भी वस्तु का भक्षण कर सकता है। उफ, कड़ाक, थप, निकृष्ट दानव, तुम लोगों को तो युगों पहले पृथ्वी से निष्कासित कर दिया गया था, क्योंकि तुम लोग पृथ्वी जैसे स्वर्ग तुल्य स्थान पर रहने के योग्य नहीं थे। परंतु हम महान ब्रह्मगणों के कार्य में हस्तक्षेप कर तूने सिद्ध कर दिया कि तेरे जैसा नराधम जीवित रहने के भी योग्य नहीं है। ठड़ाक! किसी जीव की योग्यता उसके सत्कर्मों से तय होती है ब्रह्मगणों, परंतु तेरे कर्म तुझे तेरे नाश की तरफ ले जा रहे हैं दानव। बहुत हुआ, बहुत देर से तुम सबकी बकवास भी झेल रहा हूं, प्रहार भी, परंतु भेड़िया को ना बकवास झेलने की आदत है और ना ही प्रहार। हार मान ले नागवीर, मेरी जीवन लहरियों से उत्पन्न प्राणी पर आपका विष भी बेअसर है, परंतु आपकी सभी शक्तियों का स्रोत विष ही है। अगर इसी प्रकार आपका विष चरण होता रहा तो आपके प्राण संकट में पड़ जाएंगे। मेरे विष चरण की चिंता मत करो देवयुत, नागराज का प्रतिरोधी तंत्र ऐसी किसी भी स्थिति के लिए हमेशा तैयार रहता है। काक! आह, सचमुच जोरदार वार था नागवीर, परंतु ऐसे धमाके देवयुत का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस बार बिगड़ेगा देवयुत, क्योंकि ध्वंसक सर्प मेरे विष मिश्रण से भीगे थे, यानी तुम्हारे रक्त में मेरा विष मिल चुका है। मेरा विष यानी देव कालजयी द्वारा प्रदान वह विष जो कि शिव के कंठ में स्थित हलाहल का ही अंश है। आह, आप सही कह रहे हैं नागवीर, मेरी सुधांशु शक्ति भी इस विष के असर को कम नहीं कर पा रही है। आपका विष हमें अचेत कर सकता है, परंतु मार नहीं सकता।
मेरा मकसद तुम्हारी जान लेना नहीं, बल्कि बेबस करना है देवयुत, ताकि मैं देव कालजयी से मानसिक संपर्क कर तुम ब्रह्मगणों की असलियत जान सकूँ। असलियत तो मैं तुम्हें खुद बता देता हूँ नागवीर, क्योंकि अब आप देव कालजयी से संपर्क नहीं कर पाएंगे। सचमुच मैं देव कालजयी से मानसिक संपर्क नहीं कर पा रहा हूँ, और तुम मेरे विष से इतनी जल्दी कैसे उबर गए? क्योंकि पृथ्वी पर पाप की चादर गहरी हो रही है, दैवीय शक्तियों का संपर्क धरती से टूट रहा है, इसलिए अब न तुम्हारे दैवीय विष में वह धार है और न उससे उत्पन्न शक्तियों में। उफ, आह, इसका मतलब तुम लोग ब्रह्मगण नहीं हो, बल्कि ब्रह्मगण बनकर हमें मूर्ख बना रहे थे। आधे सही आधे गलत। हम ब्रह्मगण नहीं हैं, परंतु ये शरीर और शक्तियां ब्रह्मगणों की ही हैं। हम कौन हैं ये हम ज़रूर बताएंगे, पर ज़रा रुको। पहले मेरे साथी तुम्हारे बाकी साथियों को भी उसकी उसी हालत में पहुंचा दें, ताकि तुम ब्रह्मांड रक्षक हमारी योजना में कोई बाधा ना बन सको। असंभव, तुमने मेरे शक्ति मुंड को नष्ट कर डाला और मुंड पुनः निर्मित भी नहीं हो रहा। वह इसलिए देवी शक्ति, क्योंकि देवलोक से तुम्हारा संपर्क टूट गया है और तुम में देव शक्ति का लगातार क्षरण हो रहा है। ये कैसे हो सकता है? देवलोक से मेरा संपर्क तो तभी टूट सकता है जब आह, ये भीषण ताप मुझे जला रहा है। मुझे इससे बचने के लिए खुद को प्रकाश में बदलना होगा। तुमने बचने के लिए वही किया जो मैं चाहती थी शक्ति। अब मैं तुम्हारे प्रकाश रूप को अपनी शीत कलिमा में कैद कर दूंगी, जिससे तू कभी बाहर नहीं आ पाएगी। <laughs> ये क्या, मेरी गदा कहाँ लोप हो गई और पुकारने पर भी प्रकट क्यों नहीं हो रही? इन मायावियों ने अवश्य कोई चाल चली है। सही समझे, पर जरा देर से। काक! ये कैसी माया है, ना पूछ काम कर रही है ना गदा। आखिर मेरी शक्तियों को हुआ क्या? भेड़िया फौज यहाँ बुला नहीं सकता। मेरे आभूषण से तीव्र कंपन आ रहे हैं, लगता है अगला खतरा। ओह, जमीन के नीचे से दैत्य प्राणी हमें फिर से नीचे खींच रहे हैं। अडिग के रहते कोई भी दैत्य शक्ति आपका हित नहीं कर सकती है। आप ऊपर निकल जाएं भेड़िए श्रेष्ठ, ऊपर आओ दाना कुमार। मैं इन तुच्छ जीवों का सबक सिखाकर अभी आता हूँ। भले ही दिव्य शक्तियाँ भेड़िया का साथ छोड़ दे, पर मेरी खूंखारता अभी भी मेरे पास है। का पर अब रहेगी नहीं, क्योंकि अग्नि में सब स्वाहा हो जाता है भेड़िया। हा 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 हा। शाबाश दर्शन, हमें रोकने लायक सभी दिव्य शक्तियाँ बेबस हो चुकी हैं। अब हमारा अगला लक्ष्य है ब्रह्म स्थल पर कब्जा। उफ, इन लोगों ने नागराज, भेड़िया और शक्ति तक को बेबस कर दिया। अब उनका निशाना ब्रह्म स्थल है। कुछ करो प्रभुट, सुरक्षा कवच कभी भी टूट सकता है। सॉरी प्रियंका, पर अब ज़्यादा देर तक इनको रोकना मुश्किल है। तुम बाकी हीरो से संपर्क कर उनको यहाँ की स्थिति बताओ। मैं इनसे निपटने के लिए बाहर जा रहा हूँ। अभेद के रहते कोई भी शक्ति यहाँ से आगे नहीं बढ़ पाएगी। आह! हमारी शक्ति के आगे जब नागराज, भेड़िया और शक्ति जैसी देवीय शक्ति नहीं टिक पाई तो तू कब तक टिकेगा? आह! आगे बढ़ो साथियों और ध्वस्त कर दो इस इमारत को। अब हमें रोकने वाला कोई नहीं है। ये तुम्हारी भूल है देवयुत, तुम्हें रोकने के लिए यहाँ मौजूद है ब्रह्मांड रक्षक।
डोगा बारूद का खिलाड़ी है। इसके आगे ना तेरी उल्काओं की कोई औकात है और ना तेरी। बहुत उद्घोष करता है तू। अब पहले तेरी ज़ुबान खामोश करूँगा, फिर तुझे। मेरे सामने तेरा हर बार बेकार है। परमाणु, मैं आणविक वार की ऊष्मा भी सोख कर उसे भंगुर कर सकती हूँ। और अगर मेरा वार तुझे छू गया तो तू भी मिट्टी के खिलौने की तरह टूट कर बिखर जाएगा। अगर ऐसा है मोहतरमा तो मेरी वायु शक्ति तुम्हारे वार को परमाणु तक पहुँचने ही नहीं देगी। और अगर परमाणु का एक भी वार तुझे लग गया तो तुझे भंगुर होने से कोई नहीं बचा पाएगा। फिर तो तेरे वायु प्रवाह को विखंडित करती हूँ ताकि तू मेरे काम में टांग ना अड़ा सके। तेरी मानसिक शक्ति वाकई कमाल की है, पर मेरे साथ दिक्कत यह है कि जब तक मैं हवा में रहता हूँ, मेरी सुरक्षा लिहाफ सक्रिय रहता है, जिसे कोई भी शक्ति पार नहीं कर सकती। और मेरी नेत्र शक्ति को रोक सके ऐसा मानस कवच किसी के पास नहीं है। तेरी नेत्र शक्ति की काट है ये मानस चमक, और तुझे मैं पटकता हूँ ज़मीन पर। इसके हाथ और पैरों से निकलने वाले कंपन से बचना तिरंगा, यह चट्टानों तक को धूल में मिला सकता है। फिर तो इसे धूल चाटने का इंतज़ाम करा देते हैं। सॉरी फाइटर्स, मैं सबसे अनफेयर फाइट तो हमारी लग रही है, कैप्टन। कहाँ ये शत्सुर और कहाँ हम? अगर दुश्मन के पास ताकत ज़रूरत से ज़्यादा हो तो उसका इस्तेमाल दुश्मन पर ही करना चाहिए। इन लोगों ने जानबूझकर नागराज भेड़िया और शक्ति को बेबस किया है क्योंकि ये तीनों दैवीय शक्ति धारक हैं। अगर हम किसी तरह से इनको आज़ाद कर दें तो आधी लड़ाई हम ऐसे ही जीत जाएँगे। जैसे कि अगर मैं इसको वार बचा जाऊँ तो वार मेरे पीछे स्टील से लड़ रहे देवयुक्त को लगेगा और इससे उसकी शक्ति थोड़ी देर के लिए छीण हो जाएगी। आह! और नागराज आज़ाद हो जाएगा। Thanks ध्रुव, अब बाकी काम मुझ पर छोड़ दो, क्योंकि अब मैं ये खेल ख़त्म करने वाला हूँ। मेरी मानसिक पाइप तुम्हारे अंदर के सौर ताप को इस सौर मंडल से बाहर निकाल देगा और तुम शक्तिहीन होने लगोगे। तुम्हारे पास फेंकी गई उल्काओं का रुख अगर तुम्हारी तरफ़ कर दिया जाए तो क्या हो दर्शन? अपनी ऊष्मा भक्षिता की क्षमता से तुम हर वार को भंगुर कर देती हो ना, पर क्या मानसिक वार को भी भंगुर कर सकोगी? आ! तुम भी मानसिक शक्तियों से लैस हो, पर अफसोस, तुम्हारी शक्तियों का केंद्र यह मणि है, इसके टूटते ही तुम बेकार हो जाओगे। उफ! और नटयुद्ध तो मेरा एक भी वार नहीं झेल पाएगा। आ! अब तेरी बारी है देवयुत। असमय। ये क्या, मैं फिर से ऊर्जा बंधनों में कैसे बंद गया? तिश के सर कहाँ गया? ये कमाल है असमय की समय शक्ति का। उसने समय को पलट लिया है और तुम सब थोड़ी देर पहले की स्थिति में पहुँच गए। अब शत्सुर का वार फिर से मुझे लगना होगा, पर इस बार मैं बच जाऊँगा ऐसे। परंतु ध्रुव और लिजा शत्सुर का अगला वार नहीं बचा पाएँगे और ना ही डोगा उल्काओं के हमले से बच पाएगा। शीतलजा के वार से परमाणु विखंडित हो जाएगा और वेगा की वायु शक्ति भी उसे बचा नहीं पाएगी। तिरंगा और ब्लाइंड डेथ भी नटयुद्ध के नट कौशल के सामने बौने साबित होंगे।
मेरी सृजन शक्ति स्टील के रोबोटिक शरीर के बैलेंस को बिगाड़ देगी और इसका मशीनी शरीर एक तिलिस्म में बदल जाएगा और उस तिलिस्म का कैदी होगा तू नागराज। <laughs> साथ ही शीतलजा की शक्ति से विखंडित परमाणु से मैं शक्ति को बंदी बनाऊंगा ताकि तुम दैवीय शक्ति चाह कर भी आज़ाद ना हो पाओ। योजना का प्रथम चरण पूरा हुआ। <laughs> ब्रह्मस्थल अब हमारा है। क्रमशः पुनरुत्थान जारी है शंखनाद में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं पुनरुत्थान के अगले भाग शंखनाद में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।